Hello friends, welcome to the channel electrical and automation. दोस्तों, आज आपके लिए मैं एक नया वीडियो लेके आया हूँ। इस नए वीडियो में दोस्तों आज मैं एक इलेक्ट्रिकल सेक्शन की बात करने जा रहा हूँ। दोस्तों कुछ चार पाँच महीने पहले मैंने एक वीडियो डाला था पीसीसी पे, पावर कंट्रोल सेंटर यूनिट पे। तो पावर कंट्रोल सेंटर पे मैंने आपको समझाया था कि आखिरकार पीसीसी होती क्या है, उससे रिलेटेड एक और शब्द होता है MCC, जो कि समय आपके सामने है। तो दोस्तों बड़ा कंफ्यूजन होता है लोगों को पीसीसी क्या काम करती है, MCC क्या काम करती है। तो फिलहाल आज हम जो इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं और आपको जो बताने वाले हैं बेसिक चीज़ें कि MCC होती क्या है, एमसीसी में क्या-क्या कंपोनेंट्स होते हैं और बेसिकली MCC यूज़ कैसे होती है और कहाँ पे यूज़ होती है, किस चीज़ के लिए यूज़ होती है, एंड उसके स्ट्रक्चर की बात करेंगे। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस चैनल पर आपको इलेक्ट्रिकल एंड इंस्ट्रूमेंट और ऑटोमेशन से रिलेटेड बहुत ही बेहतरीन वीडियो मिलती रहेंगी टाइम टू टाइम, तो आप इसे सब्सक्राइब ना भूलें। और अगर आपको इस वीडियो में मेरे इस पूरे एक्सप्लेनेशन के दौरान कोई भी डाउट कुछ भी क्लियर करना हो या कोई आपको टॉपिक बताना हो किसी पर्टिकुलर उस पर वीडियो बनाने के लिए, तो आप वो भी बता सकते हैं। तो चलिए ज़्यादा टाइम नहीं वेस्ट करते, MCC के बारे में हम बात करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा दोस्तों, MCC का फुल फॉर्म होता है मोटर कंट्रोल सेंटर। ये दोस्तों वो यूनिट होती है, ये होती है फाइनल यूनिट। अब फाइनल क्या चीज़ होती है? फाइनल का मतलब है इसके बाद आपका इक्विपमेंट ही आएगा। मतलब पीसीसी जब मैं आप, अगर हमारा आपने पीसीसी वाला वीडियो नहीं देखा है तो मैं पीसीसी वाले वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा और ऊपर आई बटन में जब तीन बज के, आई मीन तीन मिनट हो जाएंगे, तीन मिनट बीस सेकंड हो जाएंगे, तो ऊपर आई बन के एक आएगा, उस पर भी मैं पीसीसी का लिंक डाल दूंगा, तो वहाँ आप देख लीजिएगा। तो अगर मैं उसको एक्सप्लेन करूँगा तो वीडियो लंबा हो जाएगा, तो मैं MCC को ही एक्सप्लेन कर दूँ। तो ये फाइनल यूनिट होता है, MCC के बाद आपका इक्विपमेंट ही आएगा। अब MCC का मतलब होता है motor control centre. Motor control centre का मतलब है कि इसका मतलब जाहिर सी बात होगी कि आप यहाँ से मोटर को कंट्रोल कर सकते हैं। अब आते हैं, चलिए सबसे पहले स्ट्रक्चर के बारे में बात करें। ये MCC आप देख रहे होंगे, ये MCC पैनल पूरा ही है और ये बहुत ही बड़ा है। तो किसी सी, किसी भी MCC पैनल में सबसे पहले क्या होता है, जो भी स्टार्टिंग होती है वो एक होती है कि इसमें पावर कहीं से आनी चाहिए। आपने एक शब्द सुना होगा incomer. Incomer means power is coming from somewhere else to this unit, यानी पावर कहीं से आ रही है तो वो इनकमिंग पावर होगी, इसलिए बोलते हैं इनकमर। तो हर MCC यूनिट में एक इनकमर होता है। तो आपके सामने इस समय दिख रहा होगा, ये है हमारा मेन इनकमर। यानी इस पूरी, अगर मैं थोड़ा सा आपको और एक चीज़ एक्सप्लेन करना चाहूँ, ये मेरी एक MCC पार्ट वन थी, ये एक MCC का दूसरा पार्ट है। तो इस MCC में भी एक इनकमर है, उस MCC को में भी एक इनकमर है।
एक बार पीसीसी से पावर MCC में आएगी तो सबसे पहले आएगी इस इनकमर में। अगर मैं इस इनकमर को बंद कर दूंगा तो इसमें लगे हुए सारे कंपोनेंट जो है वो ऑफ हो जाएंगे। तो यानी मेन इनकमर ये हो गया, मेन circuit breaker ये हो गया। इस circuit breaker में दोस्तों आपको क्या होता है, आपके इंडिकेशंस होते हैं नॉर्मली कि तीनों फेज हेल्दी हैं, उनके इंडिकेटर आपको दिख रहे होंगे। एक लोड का मीटर होता है ताकि आपको ये पता चल सके कि इस MCC में कितना लोड चल रहा है। दूसरा वोल्टेज का कि 440 वोल्ट है, what ever the voltage, कुछ भी वोल्टेज हो, जो भी हो, वो वोल्टेज आपको दिखाया जाता है। इसके बाद इस ब्रेकर के बाद अगर मैं इसको ऑन कर दूंगा तो उसके बगल में बस बार यूनिट होती है, यानी यहाँ से इनकमर से आउटगोइंग की वायर निकलते हैं और नीचे आपके ट्रेंच के थ्रू बगल में केबल ट्रे है, इस केबल ट्रेज में जाते हैं। अगर मैं आपको खोल के दिखा सकता है लेकिन अभी पॉसिबल नहीं है। यहाँ पे केबल ट्रे है, इस केबल ट्रे से अंदर की ओर हर MCC के इस कंपोनेंट्स में जाते हैं। यहाँ पे देखें आप, कई कंपोनेंट्स होंगे नीचे, एक ऊपर, एक इधर, तो जिसे नाम भी लिखा हुआ है कि ये जो पहला कंपोनेंट अगर मैं आपको दिखाऊं इनकमर के बगल में, ये मेरा हो गया कि बस बार, बस बार के बाद इधर हमारा आ गया कूलिंग टावर। तो पहला कंपोनेंट क्या हो गया, कूलिंग टावर। इसका मतलब है जब मैं मैं इन इनकमर ऑन कर दूंगा तो मेरी सप्लाई यहाँ तक आ जाएगी। और हर कंपोनेंट में भी आपको क्या होगा, हर कंपोनेंट में ऑन ऑफ का बटन होगा ही होगा, एमरजेंसी स्विच होगा ही होगा, स्टार्ट स्टॉप और वो ट्रिप है, क्या क्या इंडिकेशन है, वो सारे इंडिकेशंस होंगे। और लोड का हमारे पास मीटर होगा कि आपकी उस कंपोनेंट का कितना लोड आ रहा है। तो बेसिकली हर कंपोनेंट में इतने कंपोनेंट तो होते ही होते हैं। अब इस कंपोनेंट में आप क्या कर सकते हैं, इस कंपोनेंट में आप कुछ भी लगा सकते हैं, इन कंपोनेंट्स में आप कुछ भी लगा सकते हैं। अब जैसे फिलहाल नीचे ए हैवी मोलासिस पंप या उसके नीचे कुछ और भी हैं, इस पर क्या हो सकता है, आप चाहें तो वीएफडी भी फिट कर सकते हैं। उस वीएफडी का पूरा पैनल अगर इतने साइज़ का आ जाए तो वो फिट कर सकते हैं। अदरवाइज़ इसके अंदर डुअल स्टार्टर या और भी स्टार डेल्टा बना सकते हैं, डुअल बना सकते हैं, जो भी अगर आप बनाना चाहें वो बना सकते हैं। उसके अंदर नहीं बनाना चाहें तो सिंपल छोटा छोटा कंपोनेंट्स हर चीज़ का अवेलेबल रहता है, उसको आप ऑन कर देंगे, सप्लाई पहुंच जाएगी फाइनली आपके मोटर तक। तो ये दोस्तों हर प्लांट में, मतलब कोई भी बड़ी यूनिट्स होती हैं तो होता क्या है, जैसे हमारे घरों में स्विच लगे होते हैं, हम आप ये कह सकते हैं हमारे घर का जो स्विच बॉक्स होता है वो एक MCC का काम कर रहा होता है। वैसे इंडस्ट्री में जो स्विच घर पे करता है वही इंडस्ट्री में MCC करता है। कि हमारी ट्रांसफार्मर था वो आपके घर में जो ट्रांसफार्मर होता है यानी जो आपकी सोसाइटी में लगा होता है वो आपका हो गया पीसीसी, वहाँ से आपके पास आ गई आपके घर में वो हो गया MCC यानी आपके स्विच बोर्ड्स, और स्विच बोर्ड से आपने ऑन करके पावर ऑन कर दी। वैसे इंडस्ट्री में होती है पावर जहाँ बनती है जनरेट होती है वहाँ से आती है पीसीसी में, पीसीसी से आती है MCC में, और MCC से हमारे जितने भी डिफरेंट डिफरेंट लोकेशंस पे कंपोनेंट्स होते हैं वहाँ पे वायर चली जाती है और वी कैन ऑन ऑफ, हम उसको ऑन ऑफ कर सकते हैं। और उसके बाद आप देखते हैं कूलिंग अरेंजमेंट भी प्रॉपर होता है, ऊपर आप फ़ैन लगा सकते हैं क्योंकि ज़्यादातर MCC पैनल्स में क्या होता है हीट इवॉल्व जो होती है वो ज़्यादा होती है तो ऊपर आप देख रहे होंगे डक्टिंग है। वैसे तो ये एसी वाला रूम कंपोनेंट है तो आपको फ़ैन की ज़रूरत नहीं पड़ती है। अगर जहाँ पे एसी के डक्टिंग्स नहीं है तो वी कैन पुट फैंस हम ऊपर फैंस लगा सकते हैं एग्जॉस्ट फ़ैन जो इसकी एयर को बाहर निकालते रहें ताकि हमारा MCC panel कूलिंग डाउन रहे। अदरवाइज़ हाइयर टेम्परेचर पे MCC panel के बर्स्ट होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा होते हैं। तो उम्मीद है दोस्तों आपको ये बहुत ही सिंपल वीडियो अच्छा समझ में आया होगा। ऐसे ही कई सारे MCC पैनल्स होते हैं जैसा कि आप देख पा रहे हैं। तो मुझे नहीं लगता बहुत ही हार्ड एंड टफ कोई चीज़ है, ये बहुत ही सिंपल सी चीज़ है, आपको बहुत अच्छे समझ में आएगा। अगर इससे रिलेटेड आपको कोई डाउट है तो प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा, और आपको अच्छा लगा हो तो दूसरों के साथ शेयर करना ना भूलिएगा। Thank you.